हेलो दोस्तों, Pratima GS Academy पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज का पहला पॉइंट है गरुड़ सेवन अभ्यास। गरुड़ सेवन अभ्यास किस लिए चर्चा में रहा है? तो इसका आयोजन किया गया हाल ही में जोधपुर वायुसेना स्टेशन पर। यह वायुसेना अभ्यास है, इसमें भारत और फ्रांसीसी वायुसेना शामिल होती है जो संयुक्त रूप से अभ्यास करती है। यह द्विपक्षीय अभ्यास है। 2022 का गरुड़ सेवन अभ्यास जो है ये सातवां संस्करण है। तो गरुड़ अभ्यास में शामिल देश हैं भारत और फ्रांस। जोधपुर वायुसेना स्टेशन पे किया गया है। ये अल्टरनेट कभी यहाँ पे कभी फ्रांस में, दोनों जगह मिला करके किया जाता है। इस साल यहाँ हुआ है तो अगले साल फ्रांस में होगा। अगला पॉइंट है शेफाली जुनेजा। देखिए, महिलाएं इस समय बढ़ चढ़ करके देश का नाम रोशन कर रही हैं। शेफाली जुनेजा उसमें से एक हैं। शेफाली जुनेजा अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन में भारत की प्रतिनिधि हैं। तो शेफाली जुनेजा को जो अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन में भारत का प्रतिनिधित्व कर रही हैं, को संयुक्त राष्ट्र की विशेष विमानन एजेंसी की वायु परिवहन समिति की अध्यक्ष के तौर पर चुना गया है। ये बहुत गौरव की बात है भारत के लिए कि भारत के शेफाली जुनेजा को विश्व की वायु परिवहन समिति की अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन में भारत का प्रतिनिधित्व करने वाली ये पहली महिला हैं जिन्हें चुना गया है। देखिए, ये पहली महिला भी हैं जो प्रतिनिधित्व भारत का कर रही हैं अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन में, और ये पहली महिला भारत की हैं वायु परिवहन समिति की अध्यक्षता को स्वीकार की हैं, इन्हें चुना गया है। अगला बिंदु है बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन। देखिए, अभी तक ग्यारह विश्व हिंदी सम्मेलन अलग-अलग देशों में किया जा चुका है और इस बार यह सम्मेलन पैसिफिक क्षेत्र में किया जा रहा है और पैसिफिक क्षेत्र यानी प्रशांत क्षेत्र में पहली बार ऐसा हो रहा है कि विश्व हिंदी सम्मेलन आयोजित किया गया है। इसका आयोजन फिजी में किया गया है और फिजी प्रशांत महासागर में एक द्वीपीय देश है। यह पहला मौका है जब आयोजन पैसिफिक क्षेत्र में हो रहा है। भारतीय विदेश मंत्रालय और फिजी की सरकार के द्वारा संयुक्त रूप से इसका आयोजन किया जा रहा है और यह सम्मेलन फिजी के नाडी शहर में संपन्न हुआ है। कहाँ पे संपन्न हुआ है? फिजी के नाडी शहर में संपन्न हुआ है। तो बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन प्रशांत महासागरीय क्षेत्र द्वीपीय देश है फिजी, वहाँ के नाडी शहर में आयोजित किया गया है। भारतीय विदेश मंत्रालय और फिजी सरकार संयुक्त रूप से इसका आयोजन किया है।
अगला पॉइंट है सरस फूड फेस्टिवल 2022। स्वयं सहायता समूह यानी सेल्फ हेल्प ग्रुप की जो महिलाएं हैं, इसमें ज़्यादातर महिलाएं ही होती हैं। इन महिलाओं के द्वारा तैयार किए गए पारंपरिक और घरों में बने हस्तशिल्प, पेंटिंग और खिलौनों को बढ़ावा देने के लिए नई दिल्ली में आयोजित किया गया। तो सरस सरस फूड फूड फेस्टिवल के बारे में ये पूछ सकता है कि ये क्या है, इसका आयोजन कहाँ किया गया है। तो ये महिलाओं को बढ़ावा देने के लिए एक ऐसा फेस्टिवल है, एक ऐसा जो है त्यौहार के रूप में कह सकते हैं आप, जहाँ पर सेल्फ हेल्प ग्रुप के द्वारा यानी स्वयं सहायता समूह के महिलाओं के द्वारा जो बनाए गए उनके हाथों के द्वारा पारंपरिक रूप से हस्तशिल्प, पेंटिंग, खिलौने, उन्हें बढ़ावा देने के लिए नई दिल्ली में किया गया है। केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय की ये पहल है। तो सरस फूड फेस्टिवल जो है किस मंत्रालय का पहल है? तो केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय की पहल है। और सेल्फ हेल्प ग्रुप का गठन राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत किया गया था, यानी स्वयं सहायता समूह का गठन किया गया था राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत किया गया था। अगला बिंदु है तराई हाथी अभ्यारण्य। तराई हाथी अभ्यारण्य को अभी हाल ही में मंजूरी मिला है हाथी अभ्यारण्य के तौर पर, जो उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र में बनाए जाने की मंजूरी दी गई है। यह पीलीभीत और लखीमपुर खीरी के बीच में जो है आज बनाया जाएगा। तो भारत सरकार ने उत्तर प्रदेश में तराई हाथी अभ्यारण्य को स्थापना को मंजूरी दे दिया है और यह भारत का तैंतीसवां हाथी अभ्यारण्य होगा। ध्यान रहे दोस्तों, इसी तीन महीने में, पिछले तीन महीने में जो तमिलनाडु में और छत्तीसगढ़ में भी एक एक हाथी अभ्यारण्य बनाया गया है। उन दोनों का नाम आप हमारे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। अगला पॉइंट है आईएमटी त्रिलाट। आईएमटी त्रिलाट भारत, मोजाम्बिक और तंजानिया के बीच त्रिपक्षीय नौसेना अभ्यास है। आईएमटी त्रिलाट भारत, मोजाम्बिक और तंजानिया के बीच त्रिपक्षीय नौसेना अभ्यास है और यह पहला संस्करण है जो तंजानिया के डार एस सलाम में आयोजित किया गया है। साथियों, ये पहला है और ख़ास करके जो कि अफ्रीका कॉन्टिनेंट के बीच में है, तो इसलिए ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। तो इसको पीछे पूछे जाने की संभावना ज़्यादा है कि आईएमटी त्रिलाट किस क्या है या किससे संबंधित है। तो इसका आयोजन किया गया है डार एस सलाम में, तंजानिया के। अगला बिंदु है हैलोवीन उत्सव। हाल ही में दक्षिण कोरिया में हैलोवीन उत्सव आयोजित हो रहा था, जहां पर भगदड़ मची और लगभग एक सौ इक्यावन लोगों की मौत हो गई।
तो दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति यून सुक योल ने राष्ट्रीय शोक के रूप में घोषित किया है। हो सकता है कि पहले उतना महत्वपूर्ण नहीं होता, लेकिन जो कि वहाँ भगदड़ होकर के एक सौ इक्यावन लोगों की मौत हो गई और साथ ही साथ राष्ट्रीय शोक के रूप में इसे घोषित कर दिया गया है, जो है दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति के द्वारा। उनका नाम है यून सुक सुक योल नाम है दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति का। तो इसलिए हो सकता है कि पूछ लें हैलोवीन उत्सव किस देश में मनाया जाता है या हैलोवीन उत्सव कहाँ का है, तो कन्फ्यूजन नहीं होइएगा कि नॉर्थ ईस्ट लगा दीजिए, साउथ लगा दीजिए, ऐसा नहीं है। दक्षिण कोरिया के सियोल में आयोजित हो रहा था, जहाँ जहाँ पे भगदड़ हुआ और एक सौ इक्यावन लोगों की मौत हो गई। राष्ट्रीय शोक के रूप में घोषित किया गया है। अगला बिंदु है Agni prime missile. Agni prime missile यह न्यू जनरेशन की बैलिस्टिक मिसाइल है जो परमाणु क्षमता से लैस है, जिसकी जो मारक क्षमता है, लक्ष्य भेदने की जो क्षमता है वो एक हज़ार से दो हज़ार किलोमीटर के आसपास है। यानी एक हज़ार से दो हज़ार किलोमीटर तक लक्ष्य भेदने की क्षमता है और इसे उड़ीसा के अब्दुल कलाम द्वीप से लॉन्च किया गया है। तो अग्नि प्राइम मिसाइल ये एक बैलिस्टिक मिसाइल है, परमाणु क्षमता से लैस है, एक हज़ार से दो हज़ार किलोमीटर तक लक्ष्य भेदने की क्षमता है और उड़ीसा के अब्दुल कलाम द्वीप से लॉन्च किया गया है। अगला बिंदु है, इसरो ने आदित्य एल वन मिशन के प्रधान वैज्ञानिक के रूप में शंकर सुब्रमण्यम जी को नियुक्त किया है। आपको पता है कि आदित्य एल वन सौर मिशन है जो सूर्य पर भेजे जाने का इसरो का लक्ष्य है। तो इसरो ने आदित्य एल वन मिशन के लिए जो प्रधान वैज्ञानिक नियुक्त किया है शंकर सुब्रमण्यम जी को नियुक्त किया है। तो पूछ सकते हैं कि हाल ही में शंकर सुब्रमण्यम जी चर्चा में रहे हैं, ये कौन हैं? तो एक वैज्ञानिक हैं। या ये भी पूछ सकता है कि हाल ही में आदित्य एल वन मिशन के लिए प्रधान वैज्ञानिक किसे नियुक्त किया गया है? तो शंकर सुब्रमण्यम जी को नियुक्त किया गया है, याद रखिएगा। अगला और अंतिम बिंदु है दिया जलाओ पटाखे नहीं अभियान। तो ये सारे जो शुरुआती दौर हैं, जैसे आठ इन वन के रूप में हुआ या कब कौन सी गाड़ी चलेगी, ये सब काम दिल्ली सरकार बेहतर कर रही है। तो दिल्ली ने ही दिया जलाओ पटाखे नहीं अभियान चलाया है और यह उन्होंने इसलिए किया है कि प्रदूषण मुक्त दिवाली मनाया जा सके और प्रदूषण मुक्त दिवाली पर्व को बढ़ावा देने के लिए दिल्ली सरकार ने दिया जलाओ पटाखे नहीं अभियान शुरू किया है। तो दोस्तों, मैं अपनी क्लास को यहीं पे समाप्त करूं, उसके पहले आप लोग लाइक करें, शेयर करें और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें। पाँच सौ महत्वपूर्ण बिंदु दिए जाएंगे और उसके बाद में जब करंट अफेयर्स की जो घटना चक्र की आंख वाली मैगजीन आती है उसमें से महत्वपूर्ण कंटेंट आपको दिए जाएंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।